हेलो फ्रेंड्स तो आज की हमारी मूवी का नेम है Secret Society of Second Born Royals जो 2020 में रिलीज हुई बहुत ही शानदार मूवी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम हमारी मूवी की ओर। तो मूवी की स्टार्टिंग में हम स्मेंथा को देखते हैं, जो कि Illyria की एक रॉयल फैमिली की सेकंड बोर्न बेटी थी। उसकी बड़े बहन का नाम एलिनोर होता है और वो एक टिपिकल प्रिंसेस की तरह रहती थी, लेकिन स्मेंथा ऐसी बिल्कुल भी नहीं थी। यह सब चीजें उसके लिए और भी ज्यादा मुश्किल होती जाती थी, क्योंकि जब वो पांच साल की थी तब उसके डैड की एक प्लेन क्रैश में उसके भाई के साथ मौत हो गई थी और उसके बाद उसकी मॉम कैथरीन ने ही उसके कंट्री को संभाला था। फिर हमें दिखाया जाता है कि एलिनोर भी अब 18 की होने वाली थी और वो Illyria की क्वीन बनने वाली थी, लेकिन स्मेंथा यानी कि Sam को रॉयल्टी कुछ ज्यादा पसंद नहीं थी। फिर सीन शिफ्ट होता है और हम Sam को उसके फ्रेंड माइक के साथ देखते हैं और वो लोग रोड पर रॉयल्टी के अगेंस्ट गाना गा रहे थे। तभी वहां पर पुलिस आ जाती है और Sam वहां से भागने लगती है, लेकिन थोड़ी दूर जाते ही उसे एक पोस्टर दिखाई देता है जिससे उसे पता चलता है कि उसकी बड़ी बहन क्वीन बनने वाली है और उसे देखकर वो गिर जाती है, जिसके बाद पुलिस उसे पकड़कर उसके मॉम के पास लेकर जाती है। उसकी मॉम उसे रॉयल्टी के अगेंस्ट रहने से मना करती है। उसके बाद अगले दिन Sam स्कूल में जाती है, तभी वहां पर उसे रुखसाना नाम की एक लड़की मिलती है जो सोशल मीडिया पर बहुत ही ज्यादा एक्टिव रहती थी। और उसके बाद हम एक आदमी को जेल में देखते हैं जिसका नाम एडमंड था। एडमंड को बहुत ही कड़ी सिक्योरिटी में रखा गया था। कुछ देर के बाद उसके पास दो गार्ड आते हैं और उसे खाना देकर वहां से चले जाते हैं। उस खाने में से उसे एक पिन मिलती है जिसे एडमंड एक डिवाइस में सेट करके उस डिवाइस को चालू करता है, जिससे उसके गले का बेल्ट निकल जाता है और वो अपनी शक्तियों से जेल का दरवाजा तोड़कर वहां से भाग जाता है। फिर अगले दिन हम Sam और माइक को प्रैक्टिस करते हुए देखते हैं। माइक Sam को क्लब में ले जाने के लिए दो टिकट दिखाता है और जब रात में Sam माइक के साथ जाने के लिए रेडी हो रही होती है तभी उसे एक बॉक्स मिलता है जिसमें उसने अपने डैड की चीजें रखी हुई थी। Sam उस चीजों को देखकर अपने डैड को याद करने लगती है और तब हमें पता चलता है कि उसके डैड उसे स्नोफ्लेक्स करके बुलाया करते थे। तभी वहां पर कैथरीन आ जाती है जो Sam को उसकी बहन की पार्टी में जाने के लिए बोलती है। फिर Sam तैयार होकर कैथरीन के साथ पार्टी में चली जाती है और वहां पर जाते ही वो हेडेक का बहाना करती है, जिस पर कैथरीन उसे सीधा घर जाने के लिए बोलती है, लेकिन Sam वॉशरूम में कपड़े बदलकर माइक के साथ पार्टी में चली जाती है। फिर वो लोग क्लब में जाने ही वाले थे, लेकिन उसके पास कोई आईडी कार्ड नहीं था, इसलिए वो लोग उसे अंदर नहीं जाने देते हैं। जिसके बाद वो दोनों घर वापस जा रहे होते हैं। तभी क्लब के बैक डोर से वो लोग कुछ वीआईपीस को अंदर जाते हुए देखते हैं और Sam उस दरवाजे का पासवर्ड बहुत ही दूर से अच्छी तरह से देख लेती है, जो कि बहुत ही अजीब बात थी। जिसके बाद वो लोग उस पासवर्ड को यूज करके उस क्लब के अंदर घुस जाते हैं। कुछ देर बाद Sam के साथ बहुत ही अजीब चीजें होने लगती है। उसकी धड़कनें बहुत ही ज्यादा तेज होने लगती है और उसे हर चीज की आवाज बहुत जोर जोर से सुनाई देती है। यहाँ तक कि उसे मक्खी के उड़ने की आवाज भी जोर जोर से सुनाई देने लगती है और इस सबसे परेशान होकर वो फायर अलार्म बजा देती है और उसकी इस हरकत की वजह से पुलिस उन दोनों को जेल में बंद कर देती है। अगली सुबह माइक के डैड उन दोनों को बाहर निकालते हैं और वहां पर कैथरीन भी आई होती है। अब की Sam ने उसकी बात नहीं मानी थी, इसलिए कैथरीन उसे summer school भेज रही थी। Sam वहां जाने से साफ मना कर देती है, लेकिन कैथरीन उसे जबरदस्ती वहां पर भेज देती है। वहीं दूसरी ओर हम एडमंड को किसी के साथ बात करते हुए देखते हैं जो कह रहा होता है कि फेज वन कल से शुरू होगा। फिर जब Sam summer school में जाती है तो उसे वहां पर उसके अलावा और भी लोग मिलते हैं, जिसके नाम थे जनवरी, प्रिंस मटियो, रुखसाना और ट्यूमा जब वो लोग एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं, तभी वहाँ पर प्रोफेसर जेम्स आ जाते हैं, जो मूवी की शुरुआत में हमें Sam के बारे में बता रहे थे। जेम्स उन लोगों को बताता है कि वो उन्हीं की तरह एक सेकंड बोर्न प्रिंस है, यानी कि एक रॉयल फैमिली का सेकंड चाइल्ड। हमेशा की तरह उसके भाई बहन हमेशा प्रिंस और क्वीन बन जाते हैं और वो सिर्फ खड़े होकर उसके लिए तालियां बजाते रहते हैं। पर तभी वो सभी को उसकी पावर दिखाता है, जिसमें जेम्स अपने ही जैसे कई सारे रेप्लिकास बना लेता था, जिसे देखकर सब लोग चौंक जाते हैं। जेम्स उसे बताता है कि ऐसे ही पावर तुम सब लोगों में भी है, जिसके बारे में उसके घर वालों को भी नहीं पता है, और इसी पावर को ढूँढने के लिए वो लोग इस समर कैंप में आए हुए हैं, जिसका नाम है secret society of second born royals, और वो लोग इसी के अंदर काम करेंगे। जब जनवरी उसे पूछती है कि क्या वो इस सोसाइटी का हेड है, तो जेम्स उसे कहता है कि नहीं, और तभी वहाँ पर कैथरीन आ जाती है, जो कि वहाँ की हेड होती है। कैथरीन सबको बताती है कि वो भी एक सेकंड बोर्न चाइल्ड थी। वो सबको बताती है कि सेकंड बोर्न्स ने सीक्रेट तरीके से हमेशा अपने किंगडम को बचाया है, जैसे दुश्मनों से और उनसे मिलने वालों से। और तभी हमें पता चलता है कि कैथरीन ने ही एडमंड को जेल के अंदर बंद करवाया था, लेकिन वो वहाँ से भाग गया। उसके बाद हम एडमंड को देखते हैं, जो कि अपने पावर की प्रैक्टिस कर रहा होता है और इस पावर की वजह से वो किसी भी चीज को बिना हाथ लगाए छू सकता था। यहाँ हम देखते हैं कि उसने अपने रूम में Sam की कई सारी फोटोज लगाई हुई थी, जिससे हमें पता चलता है कि वो किसी कारण से Sam के पीछे पड़ा था। फिर अगले सीन में हम summer school में सभी को ट्रेनिंग लेते हुए देखते हैं, जहाँ पर जेम्स उसे एक रूम के अंदर लेकर जाता है और सामने रखे पिरामिड को लाने के लिए बोलता है, जो कि उनकी ट्रेनिंग का ही एक हिस्सा था। अब उस ट्रेनिंग के दौरान उन सबको अपनी अपनी सुपर पावर के बारे में पता चलता है, जैसे रुखसाना के पास इनविजिबल होने की पावर थी, ट्यूमा के पास किसी से भी अपनी बात मनवाने की पावर थी, जनवरी के पास ऐसी ताकत थी जिससे वो किसी और की ताकत को आसानी से अपना सकती थी, और Sam के पास सुपर सेंसेस की पावर थी जिससे उसे खतरे का पता पहले ही चल जाता था, और मुकियो के पास ऐसी पावर थी जिससे वो फ्लाई और बग्स की मदद से किसी भी चीज को उठा सकता था, लेकिन ट्रेनिंग के दौरान कोई भी उस पिरामिड तक नहीं पहुंच पाता है। फिर अगले दिन उन लोगों की ट्रेनिंग फिर से शुरू होती है, जहां पर जेम्स Sam के सामने बहुत सारे आवाज प्ले कर देता है और Sam को एक एक आवाज समझकर उसे सॉल्व करने के लिए बोलता है। ट्यूमा को अपनी पावर का इस्तेमाल एक डॉग पर करना था और उसे अपना दोस्त बनाना था, और इसी तरह से जेम्स सब लोगों को अलग अलग तरीके से ट्रेनिंग देने लगता है ताकि वो अपनी पावर्स पर कंट्रोल करना सीख पाए। फिर रात को हम Sam को देखते हैं, जो दूसरे फोन से माइक से बात कर रही थी। Sam और माइक समर में रोड पर एक शो करने वाले थे, जो कि फ्राइडे को होने वाला था, और Sam वहां पर जाने के लिए हाँ कर देती है। माइक के डैड उसे कहते हैं कि Sam एक रॉयल फैमिली से बिलोंग करती है और उसे डर है कि एक दिन वो उसे छोड़कर चली जाएगी। इस बात पर माइक उसे कहता है कि वो उसकी बेस्ट फ्रेंड है, वो उसे अच्छी तरह से जानता है और वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेगी। और अगले सीन में हम देखते हैं कि Sam जेम्स से मिलने जाती है, लेकिन वहां पर उसकी मॉम होती है जो उसे अपने पावर से एक चेयर पर बैठा देती है और फिर वो उसे एक कोड बताती है जो कि एक रॉयल कोड था।
और उससे उसके घर का कोई भी दरवाज़ा खुल सकता था और उसकी माँ उसे बताती है कि उसे उस पर पूरा भरोसा है, इसलिए उसने ये कोड उसे बताया है, जिसके बाद वो उसे घर के नीचे हेडक्वार्टर में लेकर जाती है, जिसके बारे में किसी को भी पता नहीं था। वहाँ पर कई सारे वेपन्स थे जिसे चोरी होने से बचाया गया था और वहाँ पर रॉयल फैमिली के सभी जनरेशन की फ़ोटो भी लगी हुई थी और Sam वहाँ पर एक खाली फ्रेम को नोटिस करती है, जिसके बारे में पूछने पर कैथरीन उसे बताती है कि ये उसकी फैमिली का एक मेंबर था जिसने उसे धोखा दिया था और उसके बाद हम उन लोगों को फिर से ट्रेनिंग करते हुए देखते हैं। इस बार Sam अपनी ट्रेनिंग पर बहुत ही अच्छी तरह से ध्यान देने लगती है और बाकी सभी लोग भी अच्छा काम कर रहे थे, सिवाय के रुखसाना की जो कि अपनी पावर पर कंट्रोल नहीं कर पा रही थी। तभी जेम्स रुखसाना का फोन लेकर आता है और उसे अपने फॉलोअर्स के सामने इसी तरह से लाइव पर जाने की धमकी देता है और रुखसाना बिना रेडी हुए हुए अपने फॉलोअर्स के सामने नहीं जा सकती थी, इसलिए वो वहाँ से गायब हो जाती है और इसी तरह से उसे भी अपने पावर पर कंट्रोल करना आ जाता है। फिर उस रात जब Sam शो पर जाने के लिए चुपके से निकल ही रही होती है, तभी वहाँ पर अमेज़न से अलार्म बज जाता है और उन्हें एक मिशन के लिए बुलाया जाता है। जेम्स उसे बताता है कि एक प्रीशियस क्राउन को कोई चोरी करने वाला है और उन लोगों को उसे चोरी होने से बचाना है। जब वो लोग वहाँ पर पहुँचते हैं तभी Sam को फील होता है कि उसके पीछे से कोई गुजर रहा है और वो उसे देखने के लिए चली जाती है। इसी तरह सभी लोग एक एक करके उस क्राउन के पास से गायब हो जाते हैं और रुखसाना एक आदमी को पंच कर कर गिरा देती है, जो लग रहा था कि क्राउन की चोरी करके भाग रहा है, लेकिन वो प्रिंसेस एना निकलती है। फिर जब वो लोग क्राउन के पास पहुँचते हैं तब तक वो क्राउन चोरी हो चुका था। फिर जेम्स वहाँ आकर उन सब पर गुस्सा करता है। असल में ये सब उसकी ट्रेनिंग का ही एक हिस्सा था। फिर जेम्स उसे बताता है कि वो लोग किसी भी चीज को बिना प्लानिंग किए अचीव नहीं कर सकते हैं और वो उनकी कल होने वाली ट्रेनिंग को कैंसिल कर देता है। इसके बाद सब लोग बीच पर घूमने के लिए जाते हैं और सब लोग बहुत मजे करते हैं और वो शाम को वापस से summer school आ रहे होते हैं। तब जनवरी और Sam चुपके से Sam के पैलेस जाते हैं और Sam उसके सामने ही सीक्रेट कोड से गेट को ओपन करती है, जिसके बाद वो Sam के स्टूडियो जाकर म्यूजिक प्ले करने लगते हैं। लेकिन तभी वहाँ पर माइक आ जाता है और Sam को देखकर उसे ऐसा लगता है कि वो उसके रॉयल फ्रेंड के साथ मजे कर रही है, इसीलिए Sam उसके साथ उस दिन शो करने के लिए नहीं आई थी। और फिर माइक गुस्से में वहाँ से चला जाता है और फिर Sam और जनवरी वहाँ से जा रहे होते हैं। तभी एडमंड वहाँ आकर Sam को पकड़ लेता है और जनवरी को अपनी पावर से हवा में उठा लेता है। तभी वहाँ पर उसके फ्रेंड्स भी आ जाते हैं और उसे छुड़वाने की कोशिश करते हैं। उसी समय वहाँ पर जेम्स भी आ जाता है और एडमंड Sam को स्नोफ्लेक्स बोलकर वहाँ से चला जाता है, जो कि सिर्फ उसके फादर ही उसे कहते थे। फिर जनवरी जेम्स को सब बताने लगती है। तब जेम्स उसे बताता है कि वो बहुत ही खतरनाक टेलीकाइनेटिक क्रिमिनल है। तभी Sam उसे कहती है कि उसने उसे स्नोफ्लेक्स कहकर बुलाया, जो सिर्फ उसके डैड ही उसे बोलते थे, और ये आदमी कौन था ये जानने के लिए Sam भागकर उसका पीछा करने लगती है और उसका पीछा करते करते जंगल के बीच पहुंच जाती है। वो अपनी सुपर सेंसेस से पता लगा लेती है कि एडमंड कहीं आसपास ही है। तभी एडमंड उसके सामने आकर उसके ऊपर एक पेड़ गिरा देता है। तब Sam उसे पूछती है कि वो कौन है। तब एडमंड उसे बताता है कि उसकी माँ ने उसे जेल भिजवाया था, उसके पहले वो उसका फेवरेट अंकल था। तभी जेम्स वहां पर आ जाता है और अपने कई सारे रेप्लिकास्ट बनाकर एडमंड पर हमला करने लगता है।
और फाइट फाइट में एडमंड असली जेम्स को इंजर्ड कर देता है, जिससे उसके सारे क्लोन्स अपने आप ही गिर जाते हैं। तभी वहाँ पर जनवरी आ जाती है, जो एडमंड को छूकर उसकी पावर अपने अंदर ट्रांसफ़र कर लेती है और उसी पावर से उसे बहुत ही दूर फेंक देती है, जिसके बाद जेम्स को हॉस्पिटल ले जाया जाता है। फिर अगले दिन Sam अपनी मोम से पूछती है कि क्या एडमंड सच में उसका अंकल है, जिस पर उसकी माँ उसे सब कुछ सच सच बता देती है कि उसके डैड को एडमंड ने ही मारा था और वो उसके डैड का एक भाई था। जिसके बाद Sam एडमंड से मिलने की जीत करती है, जो कि अब पकड़ा गया था। कैथरीन उसे पांच मिनट के लिए मिलने के लिए ले जाती है। Sam वहां जाकर एडमंड से पूछती है कि उसने उसके डैड को क्यों मारा, जिस पर एडमंड बताता है कि वो रॉयल डेमोक्रेसी को खत्म करना चाहता था, लेकिन उसके पिता ऐसा नहीं होना देना चाहते थे, इसलिए उसने उसे मार दिया। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि एलिनोर वहां की क्वीन बनने वाली थी और Sam वहां पर जाने के लिए तैयार होने लगती है। वहां पर उसके फ्रेंड्स भी आ जाते हैं और ट्यूमा एक लड़की को इम्प्रेस करने की कोशिश करता है, जहां पर उसकी पावर काम नहीं करती है क्योंकि उसकी पावर जनवरी ने चुरा ली थी। फिर हम जनवरी को देखते हैं जो रॉयल कोड का इस्तेमाल करके उस सेल तक पहुंच जाती है जहां पर एडमंड कैद होता है। वो टूमा की पावर से सभी गार्ड को अपनी बातें मनवा लेती है और वहां जाकर एडमंड को आजाद करवा देती है, जिससे हमें पता चलता है कि वो दोनों मिले हुए हैं। और उसके बाद जनवरी अपने दोस्तों को एक सेल में लॉक कर देती है ताकि वो उसके मिशन की रुकावट ना बन सके। तभी हम देखते हैं कि मटियो अपना एक बग Sam के पास भेजता है, जिससे Sam को पता चल जाता है कि एडमंड अब जेल से बाहर निकल चुका है। जनवरी और एडमंड मिलकर पैलेस के पूरी सिक्योरिटी सिस्टम को अपने कंट्रोल में ले लेते हैं और एडमंड पावरफुल नैनो डिवाइस चुरा कर वहां से भाग जाता है ताकि वो अपने प्लान को अंजाम दे सके। दूसरी ओर हम Sam को देखते हैं जो कि भागकर माइक के पास जा रही थी और जनवरी उस पर नजर रख रही थी। Sam माइक के घर जाकर उसे दरवाजा खोलने के लिए बोलती है, लेकिन माइक गुस्से में दरवाजा नहीं खोलता है तो Sam को उसे सब कुछ सच बताना पड़ता है। जिसके बाद जनवरी Sam के पीछे पीछे माइक के यहाँ पहुंच जाती है। Sam उसे अपनी बातों में फंसाती है। तब जनवरी Sam को बताती है कि उसे एक सेकंड बॉर्न बनकर नहीं रहना है, उसे भी अपनी कंट्री पर रूल करना है, इसलिए वो एडमंड की मदद से अपने भाई को मरवाना चाहती थी, इसलिए वो एडमंड का साथ दे रही थी। लेकिन तभी माइक उसके सर पर एक बोरी गिरा देता है, जिसकी वजह से वो बेहोश हो जाती है। उसके बाद Sam जाकर अपने दोस्तों को छुड़वा कर लाती है। इसके बाद वो लैब में जाकर देखती है कि वहां से एक डीएनए बेस्ड नैनो डिवाइस गायब है, जिससे वो समझ जाती है कि एडमंड उसमें अपना डीएनए डालकर पूरे रॉयल फैमिली के लोगों को मिटाना चाहता है, इसलिए वो अपने दोस्तों के साथ मिलकर एडमंड को रोकने का प्लान बनाती है। वहीं दूसरी ओर एडमंड नैनो डिवाइस ऑन करके उसमें चार मिनट का टाइम लगा देता है, लेकिन तभी वहां पर Sam आकर उसे रोक लेती है। एडमंड उसे कहता है कि ये एक नई शुरुआत होगी और तभी Sam उसे कहती है कि ये एक मर्डर है। इतने में वहां पर टूमा और रुखसाना भी आ जाते हैं। रुखसाना इनविजिबल होकर वो डिवाइस Sam को दे देती है और Sam उसे लेकर वहां से कूद जाती है, जहां पर मटियो बहुत सारी बटरफ्लाइज की मदद से उसे बचा लेता है। फिर Sam वहां से भागकर अपने स्टूडियो में जाती है और एडमंड भी उसका पीछा करते हुए वहां पर आ जाता है। वो लोग अपने प्लान के मुताबिक एडमंड को एक रूम में बंद कर देते हैं, जहां पर उसने वही कॉलर रखा हुआ था।
जिसकी मदद से एडमंड अब अपनी शक्तियों का इस्तेमाल नहीं कर पाता है और हम देखते हैं कि माइक वहां पर पहले से ही मौजूद था, जो उस नैनो डिवाइस को एडमंड की ओर पॉइंट कर देता है और चार मिनट का टाइम खत्म होने पर एडमंड भी खत्म होकर उस डिवाइस के अंदर कैद हो जाता है और फिर हम देखते हैं कि एलिनोर भी अब क्वीन बन चुकी थी और Sam और उसकी टीम ने रॉयल फैमिली को खत्म होने से बचा लिया था, जिसके बाद उन लोगों की ट्रेनिंग पूरी हो जाती है और फिर वो लोग उस पिरामिड को भी पा लेते हैं और कैथरीन उन्हें कहती है कि अगर वो लोग एक साथ है तो वो लोग कुछ भी कर सकते हैं और फिर एलिनोर को भी सब कुछ पता चल चुका था और वो Sam को उससे बचाने के लिए थैंक्स कहती है और फिर उसके बाद इस मूवी के लास्ट सीन में हम देखते हैं कि कैथरीन उन्हें एक मिशन पर भेज रही होती है क्योंकि एडमंड तो उसकी कस्टडी में था, लेकिन जनवरी वहां से भाग गई थी और वो सब लोग उसे पकड़ने के लिए जाते हैं। इसके बाद ये मूवी यहीं पर ही खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।